ठंड के दिनों में गोंद के लड्डू खाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। तो मैंने भी आज सोचा गोंद के लड्डू बनाने का। तो सबसे पहले मैं घी में गोंद को अच्छे से फ्राई कर लूँगी और ये बहुत जल्दी भून जाता है, इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता भुनने में, बहुत जल्दी हो जाता है ये। और ऐसे ही मैं गोंद को फ्राई करने के बाद सारे और भी ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लूँगी। और एक साइड में मैं यहाँ पर गाजर का हलवा भी बना रही थी, तो बीच-बीच में मैं उसको भी चला लूँगी। और अब बारी थी सारे ड्राई फ्रूट्स को भुनने की। यहाँ पर गोंद मैंने बहुत दिनों से मंगा के रखा था, पर मैं बना ही नहीं पा रही थी। बच्चों के साथ बहुत ही मुश्किल होता है बनाना, पर मेरी आज सिस्टर जाने वाली थी तो मैंने सोचा इसके जाने के बाद तो मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलेगा, तो फिर मैं आज ही बना लेती हूँ। तो मैं फिर उसके जाने वाले दिन मैंने जल्दी जल्दी बनाया। और अब बादाम भुनने के बाद मैं यहाँ पर थोड़ा देर किशमिश को भी भून लूँगी, बिल्कुल ही दो मिनट के लिए, नहीं तो ये फटना स्टार्ट हो जाता है। और मैं इसको इसलिए भून ली क्योंकि ये टेस्ट में मुझे कुछ खास पसंद नहीं है किशमिश का टेस्ट, और मेरी बेटी को भी पसंद नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा फ्राई करके उसको छोटे छोटे कटवा लिया ताकि उसका ज़्यादा टेस्ट ना आए। और फिर सारे ड्राई फ्रूट्स भुनने के बाद यहाँ पे मैंने डाला और ज़्यादा घी, दो चम्मच और एक्स्ट्रा घी डाला। और फिर यहाँ पे मैंने यूज़ किया बेसन का। बहुत लोग आटा में भी बनाते हैं, पर मैं बेसन में बनाऊँगी क्योंकि बड़ी मम्मी के पास मैं एक बार गई थी तो उन्होंने मुझे बेसन का लड्डू बना के दिया था गोंद वाला, वो मुझे बहुत टेस्टी लगा था, तो मैंने सोचा मैं भी बेसन का ही बनाऊँगी। और यहाँ मैंने आधा किलो बेसन का यूज़ किया। ये डब्बा, पूरा डब्बा बाद में मैंने डाल ही दिया था सारा जितना बचा था उसमें। और मैं यहाँ थोड़ा घी कम यूज़ की थी, मैंने मम-, बड़ी मम्मी को देखा था बहुत ज़्यादा घी यूज़ किया था उन्होंने, पर मैं यहाँ थोड़ा कम घी यूज़ करूँगी क्योंकि मैंने, न, मुझे दोनों बेटियों को भी खिलाना था, छोटी वाली को भी और बड़ी वाली को भी। और इस टाइम पर चीकू भी किचन में आ गई थी, पर मुझे बिल्कुल पसंद नहीं कि बच्चे किचन में आए जब मैं किचन में हूँ तो, क्योंकि बच्चों को कोई भरोसा नहीं होता कब कहाँ हाथ मार देते हैं और फिर जलने का डर होता है। पर फाइनली मेरी सिस्टर आके उसको लेके गई। और ऊपर से ये बेसन भी चलाना बहुत ही मुश्किल होता है, बिना कढ़ाई पकड़े ये एक हाथ से चलता नहीं है। और 45 मिनट लग गया था मुझे इसको भुनने में, बिल्कुल ही लो फ्लेम पे मैंने भुना था तब जाके ये कलर आया था। और इसको स्टार्टिंग में चलाना भी बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल से ये भुनता है, जब तक घी ना छोड़ देना तब तक बहुत मुश्किल होता है इसको चलाना। अब मैं यहाँ पे गुड़ को पका लूँगी लड्डू बनाने के लिए, और तब तक ये पकेगा तब तक मैं सारे ही ये गोंद जो है जो इजली हाथ से ही टूट जाते हैं उनको मैं अच्छे से मैस लूँगी। और कुछ गोंद था ना वो अच्छे से फ्राई नहीं हुआ था, तो उसको बाद में मैंने एक कटोरे में थोड़ा सा घी डाल के अच्छे से भून लिया था ताकि वो अच्छे से खिल जाए। वो ठीक से पका नहीं था, फ्राई नहीं हुआ था, इसलिए शायद वो टूट नहीं रहा था। और यहाँ पे मेरा गुड़ भी तैयार हो गया है और सारे ड्राई फ्रूट्स को भी मैंने थोड़ा सा पीस लिया, मैंने ज़्यादा ही पीसा, मैंने ऑलमोस्ट पाउडर ही बना दिए थे क्योंकि खड़ा मैंने बहुत कम छोड़ा क्योंकि मुझे बच्चों के कारण मैंने ऐसा किया था। नहीं तो ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा पाउडर और थोड़ा सा खड़ा छोड़ने पे भी अच्छा लगता है, वो जब खाने में क्रंच आता है तो। और यहाँ मेरी सिस्टर किशमिश काट के ला चुकी थी, मैंने एक किशमिश को दो बार कट करवाया था, दो नहीं तीन बार, और ताकि खाने में ना वो मुंह में ना आए, मुझे उसका टेस्ट बिल्कुल पसंद नहीं है। और यहाँ गुड़ का चाशनी थोड़ा ठंडा हो गया था, उसके बाद मैंने डाल दिया सारे मिक्सचर में। मैंने बेसन, ड्राई फ्रूट्स को एक साथ पहले मिक्स कर लिया था, उसके बाद मैंने चाशनी को डाला और फिर थोड़ा गर्म था तो मैं थोड़ा चम्मच भी यूज़ की। उसके बाद जल्दी जल्दी मैंने लड्डू बना लिया। ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी बना था और क्योंकि ये मैंने बहुत धीरे धीरे लो फ्लेम पे बेसन को फ्राई किया था तो वो बहुत ही अच्छा टेस्ट आया है और साथ में गुड़ को भी थोड़ा ज़्यादा पका लिया था तो वो बहुत ज़्यादा सोंधा सोंधा टेस्ट आया है। और मीठा मैंने कम ही रखा क्योंकि हमें मीठा थोड़ा कम ही पसंद है।